Hello everyone, welcome to abhigurugyan. आइए बनाएं अपनी पहचान। मैं हूं अभिषेक त्रिपाठी। हो चुका आगाज रण का, युग बदलने की तैयारी, इतिहास वही दोहराएगा, संघर्ष है जिसका जारी, संघर्ष है जिसका जारी। इस बार इतिहास लिखने का काम तुम्हारा है, तो उठाओ अपनी कॉपी और कलम और शुरू हो जाओ। आज हम सीखने वाले हैं क्या? ट्रिग्नोमेट्री। क्या ट्रिग्नोमेट्री सीखने वाले हैं? तो यदि class 10th के सिलेबस की बात करें तो ट्रिग्नोमेट्री में हमारे पास दो चैप्टर हैं। पहला चैप्टर है introduction of trigonometry, जिसमें हम ये सीखेंगे कि ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज क्या होते हैं, ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटीज क्या होती है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वाले फॉर्मूले क्या होते हैं, ये सारी चीज़ हम सीखने वाले हैं। कुल मिलाकर ट्रिग्नोमेट्री का पूरा बेसिक जो है ना क्लियर होने वाला है इस चैप्टर में, जो कि तुम्हारा है चैप्टर नंबर 8। चैप्टर नंबर 9 है एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। अरे भाई तुमने ट्रिग्नोमेट्री सीख तो लिया, लेकिन कौन से किस तरीके के प्रॉब्लम तुम सॉल्व करोगे, उससे किस तरीके की डेली लाइफ की प्रॉब्लम तुम सॉल्व कर सकते हो, वो हम देखेंगे किसमें, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री वाले सेक्शन में, जो कि आता है किसमें, चैप्टर नंबर 9 में। यदि तुम्हारे एग्जामिनेशन की बात करें तो ब्लूप्रिंट के हिसाब से इन दोनों चैप्टर को मिलाकर तुम्हारे एग्जाम में आने वाला है कितने नंबर का, 12 नंबर का आने वाला है। तो भाई साहब इन दोनों पर यदि अपनी तुमने कमांड बना लिया तो 12 नंबर जाएंगे सीधे सीधे तुम्हारे पॉकेट में। ठीक है, तो फिलहाल आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे introduction of trigonometry का बेसिक्स। क्या बेसिक, इसके बेसिक जितने भी फंडे हैं, जो फॉर्मूलेज हैं और वो फॉर्मूले आए कहाँ से, उन फॉर्मूले का प्रूफ वगैरह, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे किसमें, introduction of trigonometry में। कुल मिलाकर ट्रिग्नोमेट्री का पूरा का पूरा बेसिक्स यहाँ पर क्लियर होने वाला है। ठीक है, उसके बाद अगली वीडियोस में इनसे रिलेटेड हम क्वेश्चन को उड़ाने वाले हैं। ठीक है, इसकी बात करेंगे बाद में। अब बात करते हैं कि भाई साहब ट्रिग्नोमेट्री ठीक है तो समझ में आ गया कि हमको पढ़ना है। अभी ट्रिग्नोमेट्री आखिर है क्या भाई साहब? तो ट्रिग्नोमेट्री की डेफिनेशन क्या बोलती है कि trigonometry it is a branch of mathematics. भाई साहब मैथमेटिक्स की ब्रांच है, जैसे ज्योमेट्री वगैरह होती है। It is the branch of mathematics that studies the relationship involving length and angle of a triangle. मान लो एक ट्रायंगल है, ठीक है ना, एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल की ये लेंथ है, ठीक है ना, ये लेंथ है, तीन साइड है यहाँ पर, मान लो ये ए बी सी और यहाँ पर एंगल है, मान लो ये क्या है थीटा, ठीक है ना, इसको कुछ और मान लो थीटा 1, ये जो है ना एक एंगल ये है। तो ट्रिग्नोमेट्री मैथ्स की वो ब्रांच है जहां पर ये थीटा, इस एंगल और इन साइड के बीच में हम रिलेशनशिप को देखते हैं, ठीक है ना, रिलेशनशिप की स्टडी करते हैं। अभी थोड़ी देर बाद जब हम ट्रिग्नोमेट्री रेशियो पढ़ेंगे तो ये चीज़ क्लियर हो जाएगी, but for the time being what you have to remember, you have to remember that trigonometry में क्या करना है हमको, एक ट्रायंगल के एंगल और साइड के बीच में रिलेशनशिप को पढ़ना है। अच्छी बात है, हमको समझ में आई। उसके बाद जो है ना ठीक है, हम पढ़ लेंगे। अब इसका यूज कहां पर होगा, क्या इसका यूज कहां पर होगा? इसका यूज होगा हाइट और डिस्टेंस फाइंड करने में। 10th class में ट्रिग्नोमेट्री का यूज हम पढ़ेंगे हाइट और डिस्टेंस फाइंड करने में। बोले भैया कैसे हाइट और डिस्टेंस फाइंड करने में, जरा कुछ एग्जांपल देकर बताओ कि भाई साहब ये सीख लेंगे तो हम क्या सॉल्व कर पाएंगे। तो मैंने बोला कि तुम्हारे पास एक घर है, क्या है, एक घर है, और वो घर भाई ये ऊंची बिल्डिंग पर है, तो ऊंची है बिल्डिंग। अब ये बिल्डिंग ऊंची है तो भाई साहब ये ज़मीन पर खड़ी होगी। तो मैंने बोला ये जो है ना ज़मीन है, इस ज़मीन पर खड़ी है, और तुमको पता है कि बिल्डिंग जो है ना कैसी खड़ी रहेगी, सीधी खड़ी रहेगी, मतलब 90 डिग्री के एंगल बना रही है। अब मान लो ये तुम्हारी बिल्डिंग है जिसका नाम मैंने दे दिया AB, ठीक है ना। इस बिल्डिंग पर तुम रहते हो और यहाँ पर जो है ना कोई खड़ा है। अब कौन खड़ा है वो तो तुम बहुत अच्छे से जानते हो, कोई खड़ा है और तुम जो है ना जब से तेरे नैना इनके नैनों से लग गए। अब भाई साहब ये नैना और ये नैना भाई साहब मिल चुके हैं। अब तुमको कोई बोले, इसका नामकरण कर दिए सी। अब कोई तुमसे बोले कि ये जो तुम्हारा आंख मिचोली जो चल रही है यहाँ पर एंगल बन रहा है भाई साहब, क्या थीटा बन रहा है। अभी थीटा कुछ भी हो सकता है, it may take any value, okay, theta है। अब तुमसे कोई बोल दे कि जहां पर तुम्हारी बिल्डिंग है और जहां पर तुम्हारी बिल्डिंग है और जहां पर वो खड़े हैं, इनके बीच की डिस्टेंस x है, तुम क्या करो, हाइट ऑफ बिल्डिंग निकाल दो। तो आप ट्रिग्नोमेट्री के कॉन्सेप्ट को यूज करके यहाँ पर हाइट निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो यहीं पर तो यूज होता है ट्रिग्नोमेट्री का यूज कहाँ होता है, टू फाइंड हाइट, ठीक है ना। अब डिस्टेंस भी निकाल सकता है। मान लो तुमको क्या दे दे, हाइट ऑफ बिल्डिंग दे दे और तुमसे बोले कि भाई साहब तुम्हारे बिल्डिंग से और ये जो पॉइंट है इनके बीच में डिस्टेंस निकाल कर बता दो, तो फिर से अगेन तुम ट्रिग्नोमेट्री का कॉन्सेप्ट यूज करोगे और उससे तुम जो है ना डिस्टेंस भी फाइंड कर दोगे। ये हाइट और डिस्टेंस के जितने भी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व करेंगे हम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में। लेकिन यहाँ पर तुमको ये समझ में आ गया कि भाई साहब ट्रिग्नोमेट्री के फंडे यूज करके हम इस तरीके के प्रॉब्लम को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। इतनी बात तुमको समझ में आ गई, चलो अच्छी बात है। उसके बाद जो है ना ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज, हम सीधे आएंगे इसके बाद ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज में। तो ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज होते क्या हैं, पहली चीज तुमको ये पता होना चाहिए। भाई साहब ट्रिग्नोमेट्री रेशियो कुछ होते नहीं है, ये क्या होता है, रेशियो होते हैं किसके, sides of right angle triangle. एक राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स हैं, जैसे मान लो AB, BC और AC, इन्हीं साइड के क्या हैं, रेशियोज हैं। इन्हीं साइड के रेशियोज को हम क्या बोलते हैं, ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज। और वो होते क्या क्या है, वो होते हैं जैसे साइन, अब यहाँ पर थीटा है तो sine theta, cosine theta, tangent theta, cosine Cosecant theta, secant theta, cotangent theta, ठीक है ना। ये सारे कहलाते हैं क्या, ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज। लेकिन जनरली इनका जो है ना शॉर्ट फॉर्म यूज होता है, जैसे SINE इसका शॉर्ट फॉर्म यूज हो जाएगा क्या, साइन। भाई साहब ये क्या है, कॉस है। भाई साहब ये क्या है, ये टेन है। ये क्या है, कॉसेक है। ये क्या है, कॉसेक है। ये क्या है, सेक है। और ये क्या है, ये क्या है, कॉट है। तो जनरली जब हम सॉल्व करते हैं तो ये ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज यूज होते हैं, ठीक है ना। इतनी बात तुमको समझ में आ गई कि भाई साहब ट्रिग्नोमेट्री रेशियो इनके साइड का रेशियो होता है। देखो जैसे साइन है तो किन्हीं दो साइड का, किन्हीं दो साइड का रेशियो होगा। फॉर एग्जांपल यदि साइन थीटा की बात करें, it is a perpendicular upon hypotenuse, तो ये हो जाएगा AB upon AC। तो दो साइड का रेशियो है AB upon AC। सो ये जो साइन है ये क्या हो गया, ट्रिग्नोमेट्री रेशियो हो गया। इसी तरीके से ये सारे ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज हैं, ठीक है ना। अब ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज को और ज़्यादा डिटेल में हम समझते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ से जो है ना हम एंटर करते हैं कहाँ, चैप्टर पे, ठीक है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं कहानी। अब देखो ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज मैंने बोला होते हैं sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज होते हैं। इनको हम और डिटेल में पढ़ते हैं। तो क्या होते हैं, sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये क्या है, ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज। अब यहां पर तुम हेडिंग लगा सकते हो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, ठीक है ना। ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज तुम हेडिंग लगा सकते हो। अब साइन, कॉस, टेन, इनके ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज देखने से पहले हम बनाते हैं एक राइट एंगल ट्रायंगल। मैंने बना लिया एक राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, जिसमें एक एंगल कितना हो, 90, और नाम हमने रख दिया ABC अभिषेक भैया क्लासेस, ठीक है ना, नाम रख दिया तुमने। अब देखो पहले तो तुमको तीन चीजें समझना होगा राइट एंगल ट्रायंगल में कि परपेंडिकुलर क्या होता है, बेस क्या होता है और हाइपोटेनस क्या होता है। ये तीन चीजें तुमको समझना होगा। तो देखो क्या तुम्हारा परपेंडिकुलर होगा, क्या तुम्हारा बेस होगा, क्या तुम्हारा हाइपोटेनस होगा, ये डिपेंड करता है भाई साहब तुम किस एंगल में बैठे हो, क्या तुम किस एंगल में बैठे हो। फॉर एग्जाम्पल तुम बैठे हो किसमें, एंगल सी में, ठीक है ना, एंगल सी में बैठे हो। किसमें बैठे हो, एंगल सी में। तो जिस एंगल में आप बैठे हो उसके सामने वाली जो साइड होती है वो हमेशा क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। जो सबसे बड़ी साइड होती है राइट एंगल ट्रायंगल की वो क्या होती है, हाइपोटेनस होती है।
और उसके अलावा जो बचती है उसको क्या कहते हैं, बेस कहते हैं। अब हाइपोटेनस 90 डिग्री के सामने वाली साइड भी होती है क्या, हाइपोटेनस, समझे बात को। अब मैं क्या बोलूँ, सी पर बैठना है, इसका मतलब मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि आपको वैल्यू निकालना है साइन सी की, कॉस सी की, टेन सी की, कॉसेक सी की, सेक सी की और कॉट सी की वैल्यू निकालना है, समझे बात को। अगर यहीं पर मैं बोल देता कि भाई साहब तुमको कहाँ बैठना है, ए पर बैठना है, कहाँ बैठना है, ए पर बैठना है, तो ए पर बैठना है तो ए के सामने वाला ये हो जाता भाई साहब परपेंडिकुलर, 90 डिग्री के सामने वाला ये हो जाता हाइपोटेनस, और ये वाला क्या हो जाता, जो बचा हुआ है ये बेस हो जाता है। तो परपेंडिकुलर और बेस चेंज हो जाते हैं, डिपेंड करता है भाई साहब आप बैठ कहाँ पर रहे हो, क्या समझे, आप बैठ कहाँ पर रहे हो उस बात से जो है ना चेंज हो जाता है, डिपेंड करता है कि आप किस एंगल से बैठकर देख रहे हो। अब एक चीज तुम और याद रख लो यहीं पर, जो तुमको पता है कि जब भी राइट एंगल ट्रायंगल की बात होगी तो एक फॉर्मूला हमेशा एग्जिस्ट करेगा, वो क्या कौन सा है, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ये जो है ना राइट एंगल ट्रायंगल पर एग्जिस्ट करने वाला है, ठीक है। अब देखो तुम बोलोगे कि भैया आपने इन सबको नीचे क्यों नहीं लिखा है, इन सबको बाजू बाजू में क्यों लिखा है, तो मैंने बोला ये है जुगाड़। क्या ये जुगाड़ है फॉर्मूले को याद रखने का। अब एक काम करो, एक घिसा पिटा सा गाना है वो याद कर लो, तो ये सारे रेशियोज आ जाएंगे। अरे वो गाना कौन सा है, वो गाना कौन सा है, अरे बताओ, अरे याद तो होगा, मैंने पढ़ा रखा है, बताओ। पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल सोना चांदी तोल, ठीक है ना। पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल सोना चांदी तोल। एस मतलब साइन, सी मतलब कॉस, टी मतलब tan, P perpendicular, H hypotenuse, B base, ठीक है ना। इतना काम हो गया। और दूसरा तरीका भी है, पापा बड़े पापा अपॉन HHB, है ना, कुछ भी बना सकते हो, है ना, तुम्हारी इच्छा। हम तो कौन सा करेंगे, पंडित बद्री प्रसाद भाई साहब, क्योंकि नाम भी हमारा क्या है, अभिषेक त्रिपाठी, ठीक है, तो हम तो पंडित को छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। अब देखो साइन का फॉर्मूला तुमको मिल गया पी अपॉन एच, ओहो ओ my god, B upon H, शाबाश, 10 पी अपॉन बी। अब भाई साहब इन्हीं के जो है ना, इन्हीं के जो है ना पड़ोसी हैं कौन, ये, मतलब पड़ोसी मत बोलो इनको, सौतेले भाई बोलो, ठीक है ना। Sine C P upon H है तो कॉसेक भाई इसका रेसिप्रोकल है एच अपॉन पी, ये बी अपॉन एच है तो ये है एच अपॉन बी, और ये कॉट सी पी अपॉन बी है, ये हो जाएगा बी अपॉन पी, ठीक है ना। अब यहाँ पर बेस और परपेंडिकुलर, तो बेस की जगह ए बी, परपेंडिकुलर ओ जब सी पर बैठ रहे हैं तो परपेंडिकुलर भाई साहब क्या होगा, ये होगा, और बेस ये होगा। तो जब परपेंडिकुलर की बात कर रहे हैं मतलब मैं ए बी की बात कर रहा हूँ, बेस की बात कर रहे हैं मतलब बी सी की बात कर रहे हैं, और हाइपोटेनस की बात कर रहे हैं मतलब ए सी की बात कर रहे हैं। ये है जुगाड़। क्या है भाई साहब, ये है जुगाड़, इसको तुम नोट कर सकते हो, ठीक है। चलो अब तुमको ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज पता चल गए कि भाई साहब 6 ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज होते हैं जिनको हमको पढ़ना है, उनके फॉर्मूले भी तुमको पता हो गए। एक चीज अभी ताजी ताजी तुमने निकाला कि ये दोनों साइन और कॉसेक, कॉस और सेक, टेन और कॉट क्या है, सौतेले भाई हैं। सौतेले भाई हैं मतलब क्या है, रेसिप्रोकल है, ठीक है ना। Sine C P upon H है तो कॉसेक क्या है, एच अपॉन पी है, मतलब क्या है, रेसिप्रोकल है। तो मतलब कुछ फॉर्मूलेज और निकल कर आ रहे हैं, उनको भी देख लो। कौन से फॉर्मूले और निकल कर आए हैं, यही निकल के आ रहा है कि sine C equal to 1 upon cosec C, ये निकल कर आ रहा है। यहां से क्या निकल कर आ रहा है, यहां से निकल के आ रहा है cos C equal to 1 upon sec C। और क्या निकल के आ रहा है, यहां से निकल के आ रहा है tan C equal to 1 upon cot C, ये निकल कर आ रहा है। अब ये यदि साइन के लिए है तो इसका उल्टा जो है ना कॉसेक के लिए भी होगा कि भाई साहब यदि कॉसेक की वैल्यू चाहिए तो यहाँ से cosec C equal to 1 upon sine C, ठीक है ना। अगर यहाँ पर तुम बात करोगे किसकी, सेक सी की, तो वो हो जाएगा 1 अपॉन कॉस सी, और यहाँ पर यदि तुम बात करोगे किसकी, कॉट सी की, तो वो हो जाएगा 1 अपॉन टेन सी, है ना। मैंने यहाँ पर सी लिख दिया है क्योंकि जो मैंने एग्जाम्पल लिया था वहाँ पर मैं सी के बारे में बात कर रहा हूँ, तुम ए की भी बात कर सकते हो, तुम थीटा की भी बात कर सकते हो, इतने होशियार तो तुम हो ही। अब तुमको एक चीज़ पता है कि साइन और कॉसेक एक दूसरे के क्या है भाई साहब, रेसिप्रोकल है। क्या है, रेसिप्रोकल है। और तुमको पता है कि यदि रेसिप्रोकल का मल्टीप्लाई होता है तो हमेशा आंसर क्या आता है, 1 आता है। मतलब यदि तुम sine C into cosec C करोगे तो आंसर क्या आएगा, साइन सी मतलब पी अपॉन एच और कॉसेक सी तो एच अपॉन पी। भाई साहब एच का एच से कट गया, पी का पी से कट गया, आंसर आ गया 1। तो ये फॉर्मूले और बन रहे हैं, sine C into cosec C 1 आ गया। चिल्लाकर बोलो आगे आगे चिल्लाकर बोलो, cos C into sec C ये कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। इसी तरीके से tan C into cot C equal to वो क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। इतने फॉर्मूले तुमको मिल गए। अब एक फॉर्मूला और देखो, अगर मैं क्या करूं, साइन सी को कॉस सी से डिवाइड करूं तब क्या होता है, ठीक है ना। साइन सी को कॉस सी से डिवाइड करूं तब क्या होता है, तो साइन सी की वैल्यू क्या है, P upon H, P upon H। Cos C की वैल्यू क्या है, बी अपॉन एच। इसको जब ऊपर लेकर जाओगे तो भाई साहब ये उल्टा हो जाएगा। क्या उल्टा होकर क्या करेगा, नगीना डांस करेगा। एच से एच का कट गया, आ गया पी अपॉन बी, और पी अपॉन बी क्या होता है, पी अपॉन बी क्या होता है, टेन सी। क्या होता है, टेन सी, टेन सी। तो एक फॉर्मूला तुमको और मिल गया कि भाई साहब क्या, भाई साहब टेन सी इक्वल टू होता है sine C upon cos C. अरे भाई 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 भाई, अब कॉट क्या होता है, अरे कॉट तो टेन का दूसरा भाई है, सौतेला भाई है। तो अगर tan C sine C upon cos C है तो यहाँ पे अगर कॉट सी की बात करोगे भाई साहब, कॉट सी की, तो वो हो जाएगा cos C divide by sine C, क्योंकि ये रेसिप्रोकल है तो क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज के इतने फॉर्मूले थे जो कि मैंने तुमको याद करवा दिया। क्या याद करवा दिया। ऐसे याद रख लेना, sine cos tan cosec sec cot, तो साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस का उल्टा सेक, टेन का उल्टा कॉट, कभी भी गड़बड़ नहीं होने वाले हैं। सारे फॉर्मूले तुम्हारे दिमाग में घुस गए होंगे, ठीक है ना, घुस गए होंगे। अब क्या है, कुछ ट्रिग्नोमेट्री एंगल्स की वैल्यू देखते हैं, ठीक है ना, कुछ ट्रिग्नोमेट्री एंगल्स की वैल्यू ये देखना है। Trigonometry ratios of some specific angle, वहां पर हमने सी लिया था, थीटा लिया था। अब कुछ एंगल्स की वैल्यूज होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हमको कौन कौन सी सीखना है, 0 की, 30 की, 45 की, 60 की और 90 की, ठीक है ना। इन स्पेसिफिक एंगल्स की हमको क्या चाहिए है, वैल्यू चाहिए। मतलब कि साइन 0 कितना होगा, साइन 30 कितना होगा। हम मान के चलते हैं जो थीटा है ना, वो थीटा 0 हो जाए, वो थीटा 30 हो जाए, तब साइन क्या वैल्यू देगा, तब कॉस क्या वैल्यू देगा, तब टेन क्या वैल्यू देगा। ये सारी चीज़ें हमको क्या करनी है, सीखनी है, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, इन वैल्यूज़ को याद कैसे करना है उसका जुगाड़ सीख लेते हैं। उसके बाद जुगाड़ सीखने के बाद मैं इसको बताऊंगा कि ये वैल्यूज़ आखिर आई कहाँ से। तो पहले तो तुम ये सीखो कि ये वैल्यूज़ को याद कैसे रखना है, ठीक है ना। तो किस किस की वैल्यू निकालना है, 0 की, 30 की और 45 की, ओके, 60 की और 90 की। सबसे पहले लिखना स्टार्ट कर दो, 0 1 2 3 4, हर एक को क्या करो, 4 से डिवाइड कर दो। तो 0 upon 4, 1 upon 4, 2 upon 4, 3 upon 4, 4 upon 4, काट पीट दो, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 4 1 जा 4, 1 आ गया। सबका क्या कर दो, सबको सिंप्लीफाई कर दो, तो 0 0 1 upon 4, 1 upon 2, 3 upon 4, 1। सबका रूट निकाल दो, सबका रूट निकाल दो, सबका रूट निकाल दो, सबका रूट निकाल दो, सबका रूट निकाल दो। 0 का रूट 0, इसका 1 अपॉन 2, 1 बाहर आएगा 1, 4 बाहर आएगा 2, इसमें से 1 बाहर आएगा 1, 2 बाहर नहीं आएगा तो √2, इधर से √3 ही रहेगा, 4 बाहर आएगा तो 2 और 1। ये भाई साहब ये वैल्यूज मिल गई आपको साइन की। Sine 0 0, sine 30 1 upon 2, sine 45 1 upon √2, sine 60 √3/2 और साइन 91। मतलब अब वैल्यूज याद नहीं करना है, आप 30 सेकंड के अंदर निकाल सकते हो, ठीक है ना। अच्छा ये वैल्यूज आई कैसे, हम कैसे मान लें कि भैया साइन 31/2 होता है, हमको बताओ तो। ठीक है, आपने याद तो करवा दिया, लेकिन हम कैसे मान लें कि साइन 31/2 होता है, इसका मतलब क्या है, इसका फिजिकल मतलब क्या है, समझ रहे बात को। तो वो कैसे करेंगे, अभी तो उसको बताता हूँ, इसको प्रूव भी करवाता हूँ। अभी तो कॉस की वैल्यू बची है, कॉस की देख लो, कॉस की वैल्यू निकालना है तो इधर से पलटा दो, 1 √3/2, 1/√2, 1/2 और ये 0। अभी मैंने तुमको 10 का फॉर्मूला पढ़ाया था, 10 होता है sine theta upon cos theta. तो अगर tan 0 की वैल्यू निकालना है मतलब sine 0 divide by cos 0, 0 upon 1 हमेशा आता है 0, 1 upon 2 divide by √3 upon 2, 1 upon 2 divide by √3 upon 2, 2 से 2 कट गया, 1 upon √3, 1 upon √3, ये दोनों सेम है, कट जाएंगे, आ जाएगा 1। इधर ये 2 से ये 2 कट जाएगा, आ जाएगा √3, इधर बचेगा 1 अपॉन 0, 1 अपॉन 0 कभी भी डिफाइंड नहीं होता है, ये हो जाएगा क्या, not DEFIND, not defined. अरे समझ में आई बात तुमको? देखो तुमने सारी वैल्यूज जो है ना यहाँ पर निकाल दी है, क्या सारी वैल्यूज तुमने यहाँ पर निकाल दी है। भाई साहब कतई जहर इंसान हो तुम तो। ये देखो क्या बात है भैया, आप तो टेबल बनाने लगे, आप तो कलाकार भी हो, शाबाश। ये देखो टेबल से बन गई। अब तुम बोलोगे कॉसेक से कॉट का क्या भैया, उसका भी कुछ बताओ। अरे भाई साइन का उल्टा कॉसेक, तो यदि साइन 0 0 है तो कॉसेक 0 भी 0, साइन 30 1/2 है तो कॉसेक उल्टा तो 2 अपॉन 1। अगर साइन 45 है 1 अपॉन √2 तो कॉसेक 45 √2 अपॉन 1, मतलब पलट जाएगा। क्या पलट जाएगा? अब उसकी वैल्यू लिख कर समय क्यों बर्बाद करना, वो तो तुम निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल तुमको कोई बोल दे, कोई तुमको बोल दे कि सेक 60 की वैल्यू निकालो, क्या सेक 60 की वैल्यू निकालो, तो तुम बोलोगे सेक 60 मतलब 1 अपॉन कॉस 60, और कॉस 60 की वैल्यू मैंने यहाँ पर देखा भचाक से ये 1 अपॉन 2 है, इसका उल्टा 2 अपॉन 1, मतलब 2 अपॉन 1, मतलब सेक 60 की वैल्यू क्या आ गई 2। कुछ भी निकाल सकते हो। कोई बोल दे तुमसे, अब कोई बोल दे तुमसे कि कॉट 60 की वैल्यू निकालो, तो कॉट 60 की वैल्यू मतलब tan 60 का उल्टा, tan 60 कितनी है √3, √3 का उल्टा 1/√3। तुम भाई साहब क्या कर दोगे, निपटारा, क्या निपटारा कर दोगे सारे ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज की 0, 30, 45, 60 और 90 की वैल्यू तुम निकाल सकते हो, निकाल सकते हो, आराम से निकाल सकते हो। अब मेरा क्वेश्चन ये था कि भैया हम कैसे मान लें, हम कैसे मान लें कि साइन 30 1/2 होता है, कॉस 60 1/2 होता है, या tan 0 0 होता है, हम कैसे मान लें भैया, हमको कुछ प्रूफ दो, क्या कुछ प्रूफ दो, क्योंकि भाई साहब बिना सबूत के कानून कुछ नहीं मानता है, ठीक है ना। ये सारी चीज तुम नोट कर लो। अब मैं बताता हूँ, ये वैल्यू थोड़ा दिमाग में रखना, ठीक है। अब देखो, अब सबूत चाहिए है, क्या सबूत? मान लो यहाँ पर मैं एक ट्रायंगल लेता हूँ, राइट एंगल ट्रायंगल। तुम अभी उछल उछल कर बोलोगे भैया समझ आ गया क्या, उछल उछल के बोलोगे कि भैया समझ में आ गया, और अगर ऐसा नहीं बोले तुम तो तुम अपना नाम बदल लेना, सही बात, क्योंकि मैं तो अच्छे से पढ़ा रहा हूँ, समझ में नहीं आ रहा है मतलब गड़बड़ तुम कर रहे हो, समझ रहे बात को। तो चलो इसका नाम दे दिया मैंने A B C, ठीक है ना। सी हर बार यहाँ पर आता है, यहाँ पर ए देते हैं, ए बी सी, ठीक है। ये वैल्यू मैंने बोला क्या है, थीटा, क्या है, थीटा है। अब मैं इसमें साइन थीटा की वैल्यू निकालता हूँ। क्या साइन थीटा तुमको पता है क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर यहाँ पर क्या है, परपेंडिकुलर यहाँ पर BC upon hypotenuse क्या है, AC। अच्छी बात है, BC upon AC। अब यहाँ पर थीटा की वैल्यू क्या लेना है, जीरो, है ना। थीटा ये जीरो है, 30 है, 45 है, 60 है, 90। साइन थीटा की वैल्यू लेना है जीरो, मतलब भाई साहब थीटा, अब यहाँ पर समझना, थीटा यहाँ पर क्या है, ये है। अब बोल रहे हैं कि थीटा को जीरो लेना है, तो थीटा को जीरो लोगे तो नीचे नीचे लाते लाते जब ये यहाँ पर हो जाएगा, मतलब ये वाला सी वाला पॉइंट जब बी के पास ही आ जाए, सी वाला पॉइंट बी के पास ही आ जाए, तब तो थीटा जीरो होगा। ये बात तुम्हारे भेजे में घुसी कि नहीं घुसी, कि जब सी भाई साहब इधर नीचे आ जाएगा तब तो थीटा जीरो होगा। जब ये है नीचे बेस और ये नीचे आता जाएगा आता जाएगा, जब दोनों चिपक जाएंगे तो दोनों के बीच का एंगल क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और क्या मतलब आप लिख सकते हो क्या यहाँ पर साइन जीरो, क्या लिख सकते हो, साइन जीरो। अब देखो साइन जीरो की वैल्यू क्या है, BC, BC। अब देखो BC, अब बी और सी भाई एक ही पॉइंट हो चुके हैं, मतलब BC कितना हो गया जीरो, और AC क्या कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है। जीरो के नीचे कोई भी नंबर हो भाई साहब, जीरो के नीचे कोई भी नंबर हो, आंसर हमेशा आता है जीरो। तुम यहाँ से चिल्ला चिल्ला कर बोल दोगे कि भाई साहब साइन जीरो होता है जीरो, तुमको नहीं समझ में आया तो बोलो फिर से बताऊं, हम क्या बोल रहे हो, समझ आ गया है? अरे आना ही चाहिए, इतनी आसान बात है। अब इसी तरीके से cos zero निकालो, तो cos zero तुम बोलोगे बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो बेस यहाँ पर क्या है AB और हाइपोटेनस क्या है AC, यही है भाई साहब। अब देखो मजा, देखो मजा, AB क्या है, AB तो AB ही है, लेकिन AC देखो, ये पहले तो ये AC था, लेकिन जब एंगल जीरो हुआ तो A और C जाकर जो है ना एक ही पॉइंट मिल गए, C और B एक ही पॉइंट है, तो चाहे तुम AB बोलो चाहे तुम AC बोलो, दोनों क्या है इक्वल है, मतलब AC AB के इक्वल है, AB से AB cut गया, आंसर आ गया 1। cos 0 की वैल्यू होती है 1, cos 0 की वैल्यू हो गई 1। समझे बात को? अब देखो, अब tan 0 निकालना है तो tan 0 sin 0 upon cos 0, तो 0 अपॉन 1 क्या आ गया 0। समझे बात को? तो ये देखो तुमने सारी उड़ा दी। इसी तरीके से कॉसेक सेक कॉट सबका रेशियो निकालकर तुम निकाल सकते हो, समझ रहे बात को? चलो अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं साइन 30 और साइन 60 की वैल्यू। अब देख लेते हैं 30 और 60 की वैल्यूज कैसे निकालते हैं, ठीक है ना। साइन 30 कॉस 30, जितने भी ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज हैं सबका 30, सबका 60। हम मैंने ले लिया क्या, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लिया जिसकी साइड क्या है 2a है, 2a है। मैंने यहाँ पर एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर डाल दिया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ये 90 पर होता है। अगर ये 2a था तो ये a हो जाएगा, ये a हो जाएगा। नामकरण कर दिया मैंने ABCD, मैंने नामकरण कर दिया, ठीक है ना। अब देखो इक्विलेटरल ट्रायंगल के सारे एंगल कितने होते हैं, 60 डिग्री। ये बेसिक्स हैं जो तुम पढ़ चुके हो पिछले जन्म, 60 60 होते हैं। ऑब्वियस सी बात है ये भी क्या होगा 60 होगा, ये भी क्या होगा 60 होगा, लेकिन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर तुमने डाल के रखा है तो ये बन जाएगा 30, इधर वाला क्या हो जाएगा 30 और इधर वाला क्या हो जाएगा 30। बहुत अंदर की बातें हैं, समझ नहीं आएंगी तुमको, ठीक है ना। मैं इसमें से कुछ निकाल कर बताऊंगा, बाकी नहीं बताऊंगा, बाकी तुम खुद से ही कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल तुमको निकालना है किसकी वैल्यू, अच्छा तुमको मान लो साइन 30 की वैल्यू निकालना है तो तुमको क्या चाहिए, परपेंडिकुलर चाहिए। परपेंडिकुलर मतलब AD चाहिए, क्या AD चाहिए। तो कौन से राइट एंगल ट्रायंगल में देखो, ABD में देखो, ABD, ABD, ठीक है ना। In right angle triangle ABD है ना, राइट एंगल ट्रायंगल को ऐसे शो करते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल ABD में क्या लगा दो, हाइपोटेनस का स्क्वायर। क्या लगा रहा है तुमने, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ये बच्चों वाली चीज़ें हैं इसलिए थोड़ा जल्दी बता रहा हूँ। हाइपोटेनस है क्या, 2a, तो 2a का स्क्वायर, परपेंडिकुलर क्या है AD, तो AD का स्क्वायर प्लस बेस कितना है a का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर मतलब 4a square, इधर ये a square आ जाएगा तो a square equal to AD का स्क्वायर। तुम यहाँ बात करोगे तो ये आ जाएगा 3a square equal to AD का स्क्वायर। यहाँ से AD की वैल्यू निकालोगे तो √3 में a आ जाएगा। क्या आ गया, AD की वैल्यू क्या आ गई √3a, मतलब इस AD की वैल्यू आ गई क्या √3a। बाकी बचा कुचा काम जो है ना बच्चों वाला है, वो तुम ऐसे उड़ा सकते हो। साइन 30 की वैल्यू निकालना है क्या, साइन 30 की वैल्यू निकालना है तो यहाँ पर इस ट्रायंगल में बैठो चाहे इस ट्रायंगल में बैठो, साइन 30 ये होता है, इसके लिए परपेंडिकुलर सामने वाला मतलब BD, BD, अरे BD नहीं है BD है, BD upon hypotenuse, 90 degree के सामने वाला हाइपोटेनस होता है, मतलब डिवाइड बाई क्या, डिवाइड बाई क्या AB। तो BD की वैल्यू तुमने क्या निकाला है, कहाँ गया, कहाँ गया BD, कहाँ, ये BD की वैल्यू क्या है A, AB की वैल्यू क्या है 2a, a से a cut गया, आ गया क्या 1/2, साइन 30 की वैल्यू 1/2, देख लो साइन 30 की वैल्यू 1/2, मैं सब प्रूफ करा दिया भाई साहब। इसी तरीके से तुम cos 30 निकालोगे तो cos 30 निकालोगे तो ये परपेंडिकुलर बचा बेस क्या √3, अरे बेस ये बनेगा हाइपोटेनस ये बनेगा, तो √3a divide by 2a, a से a cut जाएगा √3/2 आ जाएगा, देख लो √3/2, और 10 का निकाल ही सकते हो साइन 30 अपॉन cos 30। इस तरीके से 30 के सारे वैल्यूज निकल जाएंगे। अब अगर बात करते हैं कि 60 की बात करते हैं कि साइन 60 बताओ, साइन 60, तो तुम यहाँ 60 में जाकर बैठे, परपेंडिकुलर क्या बना AD, AD और बेस क्या बना, अरे अपॉन हाइपोटेनस रहता है, AD upon AB। तो AD की वैल्यू कितनी है यहाँ पर √3a upon AB की वैल्यू कितनी है 2a, ए से ए का कट गया तो साइन 60 की वैल्यू कितनी आ गई √3/2। विश्वास नहीं है ये देख लो, साइन 60 की वैल्यू √3/2। समझ गए बात को। इसी तरीके से कॉस निकालना, तो कॉस के लिए जो है ना बेस ही बन जाएगा, तो a upon 2a, ए से ए कट जाएगा, 1/2 आ गया। इस तरीके से तुम 30 60 के सारे ट्रिग्नोमेट्री रेशियो निकाल सकते हो, मैंने तुमको दिखा भी दिया। अब बचता है क्या 45 का, क्या अब 45 बचता है और 90 बचता है, उसको भी फटाफट से देख लो, ठीक है ना। देखो मैं तुमको प्रूफ भी कराते चल रहा हूँ ताकि तुम्हारा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी डेवलप हो। भाई साहब तुम मजाक बना दो इस चैप्टर का, क्या इस चैप्टर का तुम मजाक बना दो। अब देखो 45 बनाना है, एक राइट एंगल ट्रायंगल लो, एक राइट एंगल ट्रायंगल लो जिसमें कि ये 90 है और ये दोनों एंगल 45 हो। तुमको 45 चाहिए तो एक राइट एंगल ट्रायंगल में क्या चाहिए 45 डिग्री। अब ऑब्वियस सी बात है यदि तुम इसको 45 लोगे, इसको 45 लोगे तो 90 प्लस 45 तीनों का सम होता है 180, तो इसको भी क्या होना चाहिए 45 45। अब ये 45, ये 45, 90 और ये 90 मिलकर क्या हो गया 180। अब ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल पॉसिबल है। अब तुम बोलोगे साइड की लेंथ क्या लें, तो तुमने 7th class में पढ़ा है कि किसी भी ट्रायंगल में यदि दो मतलब एंगल इक्वल है तो उनके सामने वाली अपोजिट साइड भी क्या होगी इक्वल होगी। मतलब यदि ये 45 ये ए है, इसके अपोजिट वाली ये भी क्या होगी ए होगी, है ना। ये तो तुमको रूल बोलता है, मैं लिखवाऊंगा नहीं, मैं तो सिर्फ प्रूफ करवा रहा हूँ, ठीक है ना। ये तुम्हारा क्या हो गया ए और ये ए हो गया। अब तो हाइपोटेनस निकालना है, तो हाइपोटेनस निकालना है तो हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस भाई साहब बेस का स्क्वायर। परपेंडिकुलर यहाँ पर ए है तो ए का स्क्वायर प्लस बेस ए का स्क्वायर मतलब हो जाएगा 2a का स्क्वायर इक्वल टू हाइपोटेनस का स्क्वायर। हाइपोटेनस निकालोगे यहाँ से तो हो जाएगा रूट में 2a का स्क्वायर, हाइपोटेनस निकालोगे तो बाहर रूट हो जाएगा, ए स्क्वायर बाहर आएगा तो ए बचेगा, सियावर रामचंद्र की जय। तो यहाँ से क्या हो जाएगा हाइपोटेनस की वैल्यू आ गई √2a। आया मजा कि नहीं आया? आ गया मजा। अब तुमको वैल्यूज निकालना है किसकी, साइन 45 भैया निकालना है, अच्छा भैया cos 45 निकालना है, अच्छा भैया tan 45 निकालना है, अच्छा साइन 45 मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। 45 में बैठो, परपेंडिकुलर उठाओ ए अपॉन हाइपोटेनस उठाओ रूट में 2a। भैया cos 45 निकालना है तो बेस अपॉन हाइपोटेनस, बेस पर बैठो, इसको लिया है तुमने तो बेस ये हो जाएगा ए अपॉन हाइपोटेनस क्या है रूट में 2a, ए से ए का कटा, ए से ए का कटा, 1 upon √2 equal to 1 upon √2। Tan 45 होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर उठाया तुमने यहाँ से ए आ गया और बेस यहाँ से उठाया, यहाँ पर ही ए आ गया, ए से ए कट गया और आंसर क्या 1 आ गया। इस तरीके से तुम देख सकते हो साइन 45 cos 45 tan 45 की वैल्यू हम कैसे निकालते हैं। यदि तुमने साइन 45 cos 10 के निकाल लिया है तो cos x है और cot की भी तुम निकाल सकते हो। मैंने तुमको यहाँ तक 0 भी बता दिया, 30 बता दिया, 45 बता दिया, 60 बता दिया, और एक क्या बचता है 90 बचता है, उसको भी बता देता हूँ। क्या 90 बचता है उसको भी बता देता हूँ। फिर तुम बोलोगे भैया मजा आ गया। क्या भैया मजा आ गया, अभी तक तो वैल्यू हम क्या करते थे, याद करते थे, अब तो आपने इसको निकालना भी सिखा दिया, ये वैल्यू आई कहाँ से है वो भी हमको बनने लगा। अब 90, एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लो, ठीक है ना, एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया तुमने, नाम दे दिया तुमने इसका ABC, और ये क्या है 90 डिग्री है। क्या है ये 90 डिग्री है, लिखने की क्या जरूरत है, वैसे ही 90 डिग्री है। ये है क्या थीटा। अब यहाँ पर साइन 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 90 की वैल्यू निकालना है तुमको। क्या साइन 90 की वैल्यू निकालना है, कॉस 90 की वैल्यू निकालना है। मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनना, ठीक है ना। साइन 90 की वैल्यू निकालना है, कॉस 90 की वैल्यू निकालना है। इसका मतलब थीटा कितना होना चाहिए, 90 होना चाहिए। यहाँ पर थीटा कितना है, 90 नहीं है। ये थीटा 90 कब होगा, ये थीटा 90 कब होगा, जब होले होले हो जाएगा, नहीं बताएंगे आगे। जब ये थीटा क्या हो जाएगा, जब ये थीटा धीरे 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 अप्रोच करता हुआ कहाँ पहुंच जाएगा, यहाँ पहुंच जाएगा। कहाँ, यहाँ पर पहुंच जाएगा। मतलब बी और सी पॉइंट दोनों यदि सेम हो जाएंगे तब थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, 90 हो जाएगी। अब भाई साहब साइन 90 चाहिए है, मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ये है थीटा, इसके लिए परपेंडिकुलर क्या है AB और हाइपोटेनस क्या है AC। अब AB की बात करें, AB, तो AB की बात किया तो AB आ गया। AC देखो पहले तो AC ये था, लेकिन अब थीटा जब ये आ गया, अरे ये A point होगा, सॉरी ये A है ना, A नीचे आएगा। ओके एक सेकेंड एक सेकेंड, C point यहाँ पर आया है, सॉरी C point यहाँ पर आया है, ठीक था जो भी था, C इधर आ रहा था, अप्रोच कर रहा था, तब 90 हुआ। AB की वैल्यू कितनी है, AB की वैल्यू AB है, AC की वैल्यू कितनी है। अब C point भी यहाँ आ गया है, तो चाहे तुम AC बोलो चाहे तुम AB बोलो, बात एक ही है। तो मैंने AB बोल दिया, AB से AB cut गया, तो sin 90 की वैल्यू आ गई 1, sin 90 की वैल्यू आ गई 1। अब cos 90 मतलब base upon hypotenuse, base upon hypotenuse, base की वैल्यू यहाँ पर क्या है BC, और हाइपोटेनस की वैल्यू है यहाँ पर AC, ठीक है ना। BC कहाँ है भाई, B और C एक ही पॉइंट हो चुके हैं, मतलब BC 0 divide by AC, value आ गई 0, मतलब cos 90 की वैल्यू भी आ गई क्या 0। tan 90 क्या होता है, sin 90 upon cos 90, divide कर दोगे तो 1 अपॉन 0 आएगा, 1 अपॉन 0, 0 का टेबल पढ़ो, 0 1 0, 0 2 0, 0 3 0, अरे पढ़ते जाओ ना। ये क्या है, जब भी नीचे क्या आ जाता है 0 आ जाता है तो not defined में चला जाता है, तो tan 90 की वैल्यू क्या हो गई, not defined हो गई। इसी तरीके से तुम sec, cosec और cot की वैल्यू निकाल सकते हो। मैंने तुमको बता दिया trigonometry ratios of some specific angle कैसे निकालते हैं। अब अगला आता है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी। क्या हेडिंग लगा लो, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी। आइडेंटिटी क्या होती है भैया, वो आईडी कार्ड जो होता है ना, वही तो आइडेंटिटी होती है हमारी। Okay okay, I can understand, I can understand. पढ़ाई लिखाई की बात मत पूछा करो भैया, हैं। देखो हेडिंग लगाओ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी। क्या? Trigonometric identity, trigonometry identity. देखो trigonometry identity some proven statement होते हैं, है ना, जो कि हर एक सिचुएशन में अप्लाई होते हैं। जैसे sine square theta plus cos square theta equal to 1, 1 plus tan square theta equal to sec square theta, 1 plus cot square theta equal to cosec square theta. ये सारे क्या होते हैं? ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी होते हैं। जो हमको ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी पढ़ना है वो मैं यहाँ पर लिखवाता हूँ। क्या? Sine square theta plus cos square theta equal to 1, दूसरी 1 plus 1 plus tan square theta equal to sec square theta, तीसरी 1 plus 1 plus cot square theta equal to cosec square theta. ये तीन ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी है। अभी मैं इसका प्रूफ भी बताता हूँ कि ये आएंगे कहाँ से। ये तीन ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी है जो हमको पढ़ना है। अब इससे और फॉर्मूले बनाए जा सकते हैं, जैसे कि यहाँ से यदि तुम साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालोगे तो वो हो जाएगा 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, या फिर यहाँ से यदि तुम साइन थीटा की वैल्यू निकालोगे तो हो जाएगा रूट में 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। समझ रहे हो ना, ये ट्रांसपोर्ट हुआ तो रूट हो गया। अब देखो इसी तरीके से तुम यहाँ से निकाल सकते हो कॉस थीटा की वैल्यू रूट में 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो देखो एक ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी से ढेर सारे जो है ना फॉर्मूले हम बना सकते हैं ट्रांसपोर्ट करके। इसी तरीके से यहाँ से देखो, यहाँ पर हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा, 10 को इधर ट्रांसपोर्ट करोगे तो minus tan square theta equal to 1। यहीं से यदि तुम सेक थीटा की वैल्यू निकालोगे तो वो हो जाएगा, यहाँ से यदि सेक थीटा की वैल्यू निकालोगे तो रूट में हो जाएगा 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा। देखो सेक थीटा की वैल्यू इधर स्क्वायर ट्रांसपोर्ट होगा तो रूट में 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा। इसी तरीके से तुम यदि यहाँ से टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालोगे तो वो हो जाएगी sec square theta minus 1, और यहाँ से यदि तुम टेन थीटा की वैल्यू निकालना चाहोगे तो रूट में sec square theta minus 1, ठीक है ना। इसी तरीके से यहाँ से देखो और तुम ट्रांसपोर्ट करके फॉर्मूले बना सकते हो, जैसे कि cosec square theta minus cot square theta equal to 1 होगा। इधर से यदि तुम कॉसेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालोगे तो रूट में 1 plus 1 plus cot square theta आ जाएगा। अब यहाँ से यदि तुम कॉट स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालोगे तो ये 1 इधर ट्रांसपोर्ट होगा तो बन जाएगा क्या, कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस 1, और यहाँ से यदि तुम कॉट थीटा की वैल्यू निकालोगे तो वो रूट में आ जाएगा क्या, cosec square theta minus 1, square इधर ट्रांसपोर्ट हुआ तो रूट में आ गया। मतलब इन ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी से इतने सारे फॉर्मूले तुम बना सकते हो। अब इनका देखते हैं हम। तो देखा तुमने कैसे हमने इनको ट्रांसपोर्ट करके इतने सारे फॉर्मूले बना लिए। अब तुम बोलोगे ये फॉर्मूले आए कहाँ से भैया, वो हमको बताओ। तो देखो एक मिनट के अंदर मैं तुमको इसके प्रूफ करा देता हूँ। सिर्फ एक तुमको राइट एंगल ट्रायंगल चाहिए, क्या चाहिए, एक राइट एंगल ट्रायंगल चाहिए। क्या, ABC, इसमें ये राइट एंगल ट्रायंगल है, मैंने बोला ये थीटा है और थीटा के सामने वाला मतलब ये परपेंडिकुलर है, जो बचा हुआ वो बेस है, इसके सामने वाला ये क्या है, हाइपोटेनस है। अब इसमें तुम पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे। पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। मैं करवा क्या रहा हूँ, इन तीनों ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी, एक ये ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी, एक ये और एक ये, इन तीनों के मैं तुमको प्रूफ करवा रहा हूँ। प्रूफ भाई ये ऐसा होता कैसे है, हम विश्वास कैसे मान लें, बड़ा आसान है। हाइपोटेनस का स्क्वायर मतलब देखो अच्छे से देखो, हाइपोटेनस का स्क्वायर मतलब क्या, AC का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर मतलब AB का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर मतलब BC का स्क्वायर। इन सारे को जो है ना AC से क्या कर दो, डिवाइड कर दो। क्या AC square से सबको डिवाइड कर दो। तो यहाँ पर लिख दो डिवाइड बाई AC square. तुम AC square से डिवाइड करोगे तो AC square divide by AC square equal to AB upon AC, है ना, होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। अरे बच्चे थोड़े ना हो, BC upon AC का होल स्क्वायर, स्क्वायर स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, इससे ये कट गया, 1 आ गया। AB upon AC, AB perpendicular upon AC hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse होता है क्या, साइन थीटा का स्क्वायर। इसी तरीके से BC upon AC, तो BC क्या है, बेस, बेस अपॉन हाइपोटेनस क्या हो गया, कॉस थीटा का स्क्वायर। एक चीज और याद रखना ट्रिग्नोमेट्री में, जब भी साइन थीटा का स्क्वायर होगा तो इसका मतलब ये साइन स्क्वायर थीटा आप इसको लिख सकते हो। मान लो साइन क्यूब थीटा है तो इसको आप साइन थीटा का क्यूब भी लिख सकते हो। इसका मतलब ये क्या है, साइन स्क्वायर थीटा, ये क्या है, cos square theta equal to में आ गया 1। भाई साहब तुमने प्रूफ कर दिया कि 1 plus sine square theta plus sine square theta plus cos square theta होता है 1। एक चीज तुमने प्रूफ कर दी, ठीक है ना, ये एक का प्रूफ हो गया। अब देखो दूसरे का प्रूफ देखो, ठीक है ना। अभी तुमने क्या किया था, AC को डिवाइड किया था, अब क्या कर दो, AB को डिवाइड कर दो सबसे, क्या AB square को सबसे डिवाइड कर दो। करना क्या है, एक बार AC को डिवाइड कर दो, एक बार AB को डिवाइड कर दो, एक बार BC को डिवाइड कर दो, कहानी खत्म। AB का स्क्वायर, AB से AB cut गया, ये क्या हो गया 1, BC upon AB, क्या BC upon AB, तो BC क्या है बेस और AB क्या है परपेंडिकुलर, तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर क्या होता है, BC क्या है बेस और AB क्या है परपेंडिकुलर, बेस अपॉन परपेंडिकुलर मतलब कॉट, और स्क्वायर है तो cot square theta, AC upon AB, AC hypotenuse और AB perpendicular, तो हाइपोटेनस डिवाइड बाई परपेंडिकुलर याद आ रहा है, किसका सौतेला भाई, साइन का सौतेला भाई मतलब कॉसेक, तो क्या आ गया कॉसेक स्क्वायर थीटा आ गया ना। अरे भाई मजाक है, cosec square theta 1 plus cot square theta ये आ गया, ठीक है, कहानी खत्म। अब देखो तीसरा देखो, तीसरे में क्या करना है, बीसी से डिवाइड करोगे, क्या करोगे, बीसी से डिवाइड करोगे, तो देखो डिवाइड कर दो, बीसी स्क्वायर से डिवाइड कर दो, बीसी स्क्वायर से डिवाइड कर दो, बीसी स्क्वायर से डिवाइड कर दो, बीसी से बीसी कट गया, ये आ गया क्या 1, AB upon BC, AB upon BC मतलब 10, तो tan square theta, obvious सी बात है AC upon AB, AC upon BC है, AC upon BC, AC upon BC, hypotenuse upon base क्या होता है, किसका सौतेला है भाई, कॉस का, तो सेक स्क्वायर थीटा। भाई साहब पता ही जहर चीज है। देखो मैंने यहाँ पर तुमको प्रूफ भी करवा दिया, अब तुम फटाफट से इसको नोट कर लो, ठीक है। I hope तुमने सबको नोट कर लिया होगा। मैंने तुमको पावर ऑफ ट्रिग्नोमेट्री रेशियो भी पढ़ा दिया, ये भी पढ़ा दिया, इसका प्रूफ भी बता दिया। अब क्या कुछ बचता है भैया? अरे बिल्कुल एक चीज बचती है मेरी जान, वो भी कर लो, तुम्हारा सारा का सारा बेसिक्स क्या हो जाए, खत्म हो जाए। वो क्या है, वो क्या है, trigonometry ratio of complementary angle, ठीक है ना। हेडिंग लगा लो यहाँ पर छोटी सी, अभी उड़ा देते हैं इसको। हेडिंग लगा लो यहाँ पर trigonometric ratio of complementary angle. तो trigonometric ratios of complementary angle, तो मेरे को बताओ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स क्या होते हैं? ऐसे दो एंगल जिनका सम क्या हो, ऐसे दो एंगल जिनका सम 90 डिग्री हो उनको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बोलते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे दो एंगल मान लो ए और बी क्या है, इन दोनों का सम 90 डिग्री आ रहा है, इसका मतलब ये दोनों क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है। अब देखो, अब ये है 90, ये है थीटा, इसकी वैल्यू यदि तुम निकालोगे तो 90 माइनस थीटा आएगी। क्या 90 माइनस थीटा आएगी? कैसे आ गई, ये कैसे आ गई? अरे भाई तीनों का सम कितना होता है, 180 होता है, मतलब theta plus A plus 90 equal to 180। यहाँ से ए की वैल्यू निकालोगे, 180 में से 90 जाएगा, 90, 90 माइनस थीटा, ए की वैल्यू क्या आ गई, 90 माइनस थीटा। अब ए और सी को यदि तुम सम करो, ए और सी को यदि तुम सम करो तो क्या पाओगे, ए की वैल्यू है 90 माइनस थीटा और सी की वैल्यू है क्या, थीटा, थीटा माइनस प्लस cut गया, ए और सी का सम क्या आ रहा है, ए और सी का सम क्या आ रहा है, 90 डिग्री। इसका मतलब ए और सी दोनों क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है। और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का जब हम ट्रिग्नोमेट्री रेशियो निकालते हैं, जैसे मान के चलो कुछ रिलेशन मिलता है, बस वो रिलेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मान लो तुम साइन थीटा निकालते हो, क्या साइन थीटा निकालते हो तो perpendicular AB upon AB upon hypotenuse AC ये आता है। अब थोड़ी देर के लिए तुम यहाँ पर बैठकर कॉस की वैल्यू निकालो, कॉस 90 माइनस थीटा निकालो, तो कॉस इसके लिए परपेंडिकुलर ये, तो बेस ये हो जाएगा AB, और हाइपोटेनस क्या रहेगा, हाइपोटेनस तो वही रहेगा AC। तो तुमने क्या देखा कि साइन थीटा की वैल्यू भी आ रही है AB upon AC, और कॉस 90 माइनस थीटा की वैल्यू आ रही है क्या, हम ये कह सकते हैं कि साइन थीटा मतलब cos 90 minus theta कितना होता है, साइन थीटा, ये चीज़ हम कह सकते हैं। तो तुम लिख दो इसमें कि cos 90 minus theta होता है क्या, साइन थीटा, क्योंकि दोनों की वैल्यू क्या है, सेम है। इसी तरीके से तुम और भी ट्रिग्नोमेट्री रेशियो जब निकालोगे ना यही कॉन्सेप्ट को यूज करके, तो तुमको पता है क्या मिलेगा, cos 90 minus theta sine theta, तो sine 90 minus theta cos theta. आसान है, देखो cos है तो साइन, साइन है तो cos। अब tan इसी तरीके से तुम निकालोगे tan 90 minus theta तो तुमको मिलेगा क्या, cot theta. और इसी तरीके से तुम निकालोगे क्या, cot 90 minus theta तो तुमको मिलेगा क्या, tan theta. ठीक है, इसी तरीके से तुम निकालोगे sec 90 minus theta तो तुमको मिलेगा क्या, कॉसेक थीटा। और इसी तरीके से यदि तुम निकालोगे कॉसेक 90 माइनस थीटा तो तुमको मिलेगा क्या, सेक थीटा। सेम कॉन्सेप्ट यही है। देखो एक बार तुमको विश्वास नहीं तो tan 90 minus theta की वैल्यू निकालना और cot theta की वैल्यू निकालना, इसमें दोनों सेम आएंगे तो उससे हम कह सकते हैं tan 90 minus theta equal to cot theta होता है। मैंने तुमको एक प्रूफ करके बता दिया। सिर्फ फॉर्मूले तुमको याद रखना है, यदि cos है तो साइन, साइन है तो cos, tan है तो cot, cot है तो tan, सेक है तो कॉसेक, कॉसेक है तो सेक। ये ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज भी मैंने बता दिया कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के। तो चैप्टर नंबर 8 का जितना भी बेसिक्स था ना वो सब कुछ मैंने तुमको बता दिया। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन 8.1, 8.2, 8.3, 8.4 जो है ना आगे हम सॉल्व करने वाले हैं। तब तक पढ़ते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। All the best.